विश्यापुरा के समीब चरगवा इलाके के ग्राम तिनेटा में सोमवार को एक दर्दनाक हाथसा हो गया है इस हाथसे में ट्रेक्टर पलटने से चार बच्चों सहित पाश लोगों की मौत हो गई है बही दो घायर भी हुए है पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक चार गवा थाना छेतर के तिनेटा में धर्मेंदर ठाकुर की बहन की शादी थी और वर ट्रेक्टर से समान लेने जा रहा था इसी दोरान ट्रेक्टर पलटा और उसमें सवार चार बच्चों सहित पाश लोगों की मौत हो गई इस हादसे के बाद जिस घर में शादी थी बहाँ खुशिया मातम में बदल गे कटना की सूशना मिलते ही प्रदेश सरकार में मंतरी राकेश सिंग अस्पतार पहुँचे और डॉक्टरों से हादसे की जानकारी ली बईस हादसे पर प्रदेश के मुख्य मंतरी डॉक्टर मोहन यादब ने हादसे पर दुख जताते हुए आर्थिक सहायता का एलान किया है यह थाना चरगवा चेतर में ग्राम तेनेडा के बास एक ट्रेक्टर दुरगटना हुई है जिसमें पाँच बच्चों की मृत्यू हो गई है दो बच्चे अनिक हायल है जिने मेडिकल कॉलेज लाकर बरती कराया गया है कटना का कारण बताया जा रहा है कि यह सभी गाउं के बच्चे ट्रेक्टर में सवार होके पानी का टैंकर लेने जा रहे थे और काफी तेजी में था ट्रेक्टर चालक और ये ट्रेक्टर बहेकर रोड के किनारे पलड गया जिसमें बच्चों की दब जाने के कारण वित्ति हो गई दो बच्चे जो ट्रेक्टर से फिक गए थे वो बच गए हैं गायल अवस्तावन को लाए गया उपचार या मेडिकल ऑस्पटिल में किया जाए एक दुखद दुरगटना चरगुआ छेतर में हुई है जिसमें पांच छोटे बच्चों की आकस्मिक ब्रत्य हो गई एक ट्रेक्टर से ये सभी बच्चे तलाब में नहाने के लिए जा रहे थे जो बच्चे ने मुझे खुद बताया है और उसमें चलाने वाला भी एक 16-17 साल का बच्चा था लेकिन दुखद ये है कि परिवार में विवाह था और ये आकस्मिक रूप से ही दुरगटना घड़ गई है और उसमें मैंने प्रशासन से चर्चा की है और कहा है कि जो मृतक है वो और जो गायल है वो इन सभी को प्रशासन का सहयोग भी मिले इनका उपचार भी बैतर तरीके से हो प्रशासन अपने स्थर पर वो सारी वस्ताइं कर रहा है